हेलो my YouTube family तो चलिए मैं आज आपको न्यू रेसिपी सिखाती हूँ। ये है Babycorn chilli और ये बहुत ही ज़्यादा माउथ वाटरिंग है। तो इसे <clears throat> Babycorn को मैंने यहाँ पर बॉईल कर लिया है और उसके बाद मैं यहाँ पे डाल दूँगी दो से तीन चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट और थोड़ा सा सॉल्ट डाल दूँगी और मैं ऐड कर दूँगी यहाँ पे कॉर्नफ्लावर चार चम्मच और इसे थोड़ी देर मैरिनेट करके रख दूँगी मैं। इसे मैं थोड़ी देर के लिए मैरिनेट करके रख दूँगी और चलिए कटिंग चॉपिंग मैं कर लेती हूँ। तो मैं यहाँ पे ऑनियंस एक बड़े ऑनियंस कट कर ली हूँ, चॉप कर ली हूँ और थोड़ा सा कैप्सिकम, जिंजर गार्लिक और थोड़ी सी हरी मिर्च मैंने यहाँ पर स्लाइटली चॉप कर लिया है। और उसके बाद चलिए सॉस बनाती हूँ। सॉस में मैंने यहाँ पे लिया है चिंग्स का विनेगर एक से डेढ़ चम्मच ली हूँ मैं डार्क सोया सॉस, ये भी मैंने चिंग्स का लिया है, ये भी मैंने वन टेबल स्पून डाल दी हूँ। उसके बाद मैं डाल दूँगी यहाँ पर चिली, रेड चिली सॉस, ये भी मतलब एक चम्मच डाल ली हूँ। और मैं डाल दी हूँ यहाँ पर टमाटो केचप और यहाँ पे मैं डाल दूँगी वाइट पेपर, ये थोड़ा सा डाली हूँ मैं, ज़्यादा नहीं डालते। और मैंने डाल दूँगी यहाँ पे टेस्टिंग सॉल्ट। तो ये मेरी सॉस बन के रेडी हो गई है। और यहाँ पे मैं जो मैरिनेट करके रखी थी इसे मैं अच्छे से डीप फ्राई कर लूँगी। गोल्डन होने तक इसे अच्छे से फ्राई करनी है ताकि ये क्रिस्पी हो जाए। और उसके बाद मैं एक आयरन की मैं लूँगी कढ़ाई <clears throat> जिसे मैं प्याज और हरी मिर्च और अदरक और लहसुन मैं इसे थोड़े देर के लिए सौटे कर लूँगी। और ये मैं चाइनीज़ आइटम जो भी बनाती हूँ उसे मैं फुल आंच में बनाती हूँ ताकि वो पानी ना छोड़े और वो बहुत ही ज़्यादा टेस्ट आएगा, नहीं तो वो पानी जैसा लगेगा। और मैं इसमें डाल दूँगी थोड़े से <clears throat> capsicum, तो मैं यहाँ पे कैप्सिकम भी डाल दी हूँ और इसे अच्छे से फ्राई करूँगी। और इसे मैं कढ़ाई मेरी बहुत काफ़ी छोटी है और इसे चाइनीज़ आइटम बहुत ही अच्छे बनते हैं, तो मैं इसे थोड़ा सा टिल्ट कर दूँगी, थोड़ा सा डाउन कर दूँगी और जो भी एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ऑयल है उससे मैं अच्छे से डीप फ्राई करूँगी और वो बर्निंग टेस्ट आ जाएगा। ये देखिए आयर फायर पकड़ लेता है और ये टेस्ट बहुत ही अच्छा करता है। उसके बाद मैं डाल दूँगी इसमें सॉस, और सॉस आप डाल दीजिए जो मैंने यहाँ पर बनाया था। ये देखिए मैं यहाँ पे सॉस डाल रही हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे कढ़ाई को भी अच्छे से फायर करूँगी तो ये फायर टेस्ट आ जाती है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। उसके बाद मैं इसे अच्छे से सॉस पका लूँगी। सारी चीज़ मैं तेज़ ही आँच में बनाऊँगी। और ये देखिए कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। अच्छे से फ्राई करने के बाद मैं यहाँ पे डाल दूँगी बेबी कॉर्न, थोड़ा सा मैं सॉरी डाल दूँगी एक चम्मच और दो चम्मच पानी में मैंने स्लरी बनाया था, कॉर्नफ्लावर स्लरी का, उसे मैं डाल दूँगी। और मैं डाल दूँगी यहाँ पर Babycorn जो मैंने यहाँ पर फ्राई किया था। तो इसे अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी और मैं डाल दूँगी थोड़ा सा सॉल्ट, क्योंकि मैंने यहाँ पे प्याज और कैप्सिकम वगैरह भी यूज़ किया तो उसकी वजह से थोड़ा सा एज़ पर टेस्ट आप डाल सकते हैं। और ये देखिए कितना ज़्यादा यम्मी दिख रहा है। प्लीज़।